गृह मंत्री अमित शाह ने आज हैदराबाद के परेड ग्राउंड में हैदराबाद मुक्ति दिवस के वर्ष भर चलने वाले समारोह का उद्घाटन किया। उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। अर्धसैनिक बलों ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर प्रदान किया। इस अवसर पर गृह मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाने का उद्देश्य साफ है कि इस मुक्ति आंदोलन की कहानी को नई पीढ़ी तक पहुंचाना है। श्री शाह ने कहा कि साल 1948 में आज के दिन ही हैदराबाद मुक्त हुआ था। उन्होंने आगे कहा कि अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल न होते तो शायद हैदराबाद की मुक्ति में कई सैकड़ों साल और लग जाते।
हैदराबाद मुक्ति दिन मनाने का निर्णय किया। मित्रों, आज हैदराबाद मुक्ति दिन मनाने का उद्देश्य बड़ा स्पष्ट है। इस मुक्ति आंदोलन की कहानी को नई पीढ़ी तक पहुंचाना है। मुक्ति संग्राम के नामी अनामी अनेक योद्धाओं को, शहीदों को जनमानस में पुनर्जीवित कर कर नई पीढ़ी को देशभक्ति की लौ जगानी है। इस संघर्ष गाथा के बारे में मैं चाहूंगा कि पूरे पुराने हैदराबाद स्टेट के आज के तीनों राज्यों के हिस्सों में यूनिवर्सिटी में इस पर रिसोर्स रिसर्च हो और अत्याचारों के खिलाफ जो संघर्ष हुआ उसका डॉक्यूमेंटेशन किया जाए और वो डॉक्यूमेंटेशन को न केवल पुराने हैदराबाद स्टेट, देश भर के कोने कोने में पहुंचाकर ये वीरों की वीर गाथा को श्रद्धांजलि दी जाए।
इससे पहले केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा कि हैदराबाद को स्वतंत्रता दिलवाने के लिए अपने प्राण न्यौछावर करने वाले स्वतंत्रता सेनानियों को आज हैदराबाद में पहली बार आधिकारिक उत्सव के बाद सच्ची श्रद्धांजलि दी गई है।